नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमेद आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप फाइड बैसे स्मार्टफोंस की जो कि आप ख़िए सकते हैं अंडर 30,000 रुपीज की प्राइज में इस माई ने बेसिकली 25 से लेकर 33,000 पर अगर आपका बजट है तो ये वीडियो दोस्तों काफी helpful होगी और मुझे पूरा विश्वास है कि अगर आपने ये वीडियो देखा तो आप इन में से एक phone purchase करने वाले हैं तो चलिए दोस्तों अगर आप भी जाना चाते हैं तो बने रहीगा हमारे साथ इस वीडियो में दोस्तों यहाँ पर हम रैंकिंग करेंगे नंबर 5 तो नंबर 1 जो की price specification और हमारे practical experience को देखकर बनाए गई है हाला कि आपकी रैंकिंग थोड़ सी अलग हो सकती है लेकिन फिर भी आप थोड़ सा idea जरूर ले सकते हैं कि आपको कौन से phone की तरफ जाना चाहिए chipset के साथ में जो की flagship chipset है दोस्तों करीब 8 लग से उपर के आपको benchmark score देखने हो मिल जाते हैं powerful performance दोस्तों में यह chipset देता है अगर आपको gaming करनी है 90 episodes का gaming भी आप यहाँ पर कर सकते हैं तो mainly performance के लिए दोस्तों सब सहचा phone है IQ 907 लगबख 25 ज़ और भी प्राइजिंग में अब दोस्तों इसके अलवा phone decent है design आप देख सकते हैं यह ठीक सही है लेकिन display quality आपको अच्छा देखने हो मिलने वाला है super remote panel 128s का screen refresh rate आपको यहाँ पे देखने हो मिल जाता है 121 के fast charging support की साथ में आपको यह देखने हो मिलेगा speaker अच्छा हैं दोस्तों फोन में gaming करने में सचे में आपको अच्छा लगेगा मेरा practical experience भी दोस्तों इस phone के साथ में अच्छा रहा है तो आप इसे consider कर सकते हैं आज की list में यह आ रहा है number 5 की position पर number 4 वाला phone दोस्तों उन लोगों के लिए है जो की camera centric phone चाते हैं या फिर उनको design अच्छा चाहिए जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ Vivo की V29 की हाला कि इसका pricing आपको online 30,000 पर से उपर देखने हो मिलेगा लेकिन अगर आप offline market में try करते हैं तो definitely यह phone हमें under 30,000 रुपीज की price में मिल जाता है दोस्तों अगर आपको phone में camera अच्छा चाहिए तो यह one of the best phone है दोस्तों 50MP का primary sensor है यहाँ पर 8MP का ultra white sensor, rear camera दोस्तों सच में काफी amazing है, काफी अच्छी image को यह capture कर लिता है, front में भी 50MP का primary sensor है यहाँ पर देखने को मिल रहा है यह curve display है जो कि आता है Super AMOLED पैनल के साथ में 128 का screening refresh rate भी में यहाँ पर देखने को मिल जाता है अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों फोन के design की तो वो भी आप यहाँ भी देख सकते हैं काफी खूपसर डिजाइन है और जैसे कि मैं आपको starting में नहीं कहा था अगर camera satanic phone चाहिए, अच्छा design वाला phone चाहिए तो सबसे बड़े दिमार्ट में यही option आता है performance ठीक है दोस्तों Snapdragon 770 8G chipset में हाँ पर देखने को मिल रहा है phone में 4600 image का battery दिया गया है 80W के fast charging support के साथ में speakers बगेर अच्छे हैं दोस्तों तो हाँ especially camera और design के लिए दोस्तों definitely बहुत अच्छा option है आप इसे consider कर सकते हैं आज की लिसमें यह आ रहा है number 4 की position पर number 3 पर आता है दोस्तों Moto की तरफ से Moto H40 की में बात कर रहा हूँ जिसका pricing लगबख 26,000 पर है दोस्तों हाना कि पहले जब यह launch हुआ था तो यह 30,000 पर आता है तो यह 30,000 पर आता है तो pricing काफी अच्छा हो गया है दोस्तों इस phone को आपने practically काफी बाद test किया है और काफी अच्छे results हमको यहाँ पर देखने हो बलते हैं दोस्तों चाहे फिर हम बात कर रहे हैं इस phone की design के बारे में चाहे हम बात कर रहे हैं इस phone की display quality के बारे में या फिर चाहे हम बात कर रहे हैं इस phone के performance के बारे में design से start करते हैं दोस्तों rear design आप देख सकते हैं leather finish के साथ में दोस्तों ये दिया गया है front में आपको एक curved display देखने हो मिलने वाला है P-Wallet panel के साथ में 140W का screen temperature भी है दोस्तों display quality सच में काफ़ इंप्रेसिव है यहाँ पर अगर मैं बात कर रहूं performance की तो MediaTek Dimensity 8G-2060 के साथ में यह देखने हो मिलता है camera 50MP का primary sensor है OIS का support आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाएगा साथ दोस्तों near to stock UI के साथ में यहाँ देखने को मिल जाता है dualisture speakers यहाँ पर दिया गया है in display fingerprint sensor यहाँ यहाँ पर दिया गया है फोन का performance अच्छा है, फोन का display quality अच्छा है फोन का design में आप यह अच्छा देखने को मिल रहा है और अब इस फोन का pricing में दोस्तों इस फोन को काफी value for money मला आ जाता है इसलिए दोस्तों यहाँ आ रहा है मैं number 3 की position पर number 2 की तरफ चलते हैं दोस्तों तो यहाँ आता है honor की तरफ से मैं बात कर रहा हूँ honor 90 की pricing दोस्तों इस फोन का बहुत ही frequently change होता है लेकिन आपको तब ही purchase करना है यह phone जब हमें यह phone 27, 28, 29,000 पी pricing मिल जाए मतलब under 30,000 पिस की price मिले तो ही आपको यह phone consider करना है मैं eye free risk के साथ में देखने हो मिलता है एक curve display आपको देखने हो मिल रहा है दोस्तो amoled panel है 128 का screen refresh rate है camera दोस्तों इस phone का key highlight feature 200 megapixel का primary sensor दिया गया है 50 megapixel का front camera भी इसके लब अगर मैं बात कर रहा हूँ तो Snapdragon 7 generation 1 chipset के साथ में को देखने हो मिलता है जो की note road एक बहुत भी powerful chipset है battery 5000 image का है और यह आता है 66 watt के fast charging support के साथ में तो हाँ दोस्तो एक बहुत ही कमाल का phone है लेकिन price का आपको जान रखना होगा जब इसका pricing आपको under 30,000 रुपीज देखने को मिले बहुत बार देखने को मिलता है तो फिर आप इसको purchase कर सकते हैं आज की लिसमें यह आ रहा है number 2 की position पर और अब आ रही है दोस्तो number 1 की तो यहाँ पर मैं आपको एक नहीं बलकि दो option कर रहा हूँ पहला option आता है दोस्तो Samsung की तरफ से मैं बात कर रहा हूँ Samsung Galaxy S21 FE Snapdragon 888 वाले variant की जिसका pricing आपको sale में या फिर काफी बार करीब 30-31,000 पर के आसपास देखने को मिल जाएगा इस से उपर इस phone को purchase नहीं करना है क्योंकि Samsung इसका pricing कई बार 45-50,000 पर रखता है इस price में बिल्कुल भी निखलेना चाहिए लेकिन अगर 30-31,000 पर इसका price आपको देखने को मिलता है जैसा कि मुझे अभी देख रहा है तो फिर आप इसको purchase कर सकते हैं Snapdragon 888 एफसाइट के साथ में आपको देखने को मिलेगा Front side से Dynamic AMOLED 2X screen यहाँ पर दिया गया है 128X के screen रफिशेट के साथ में camera दोस्तो 12MP का primary 12MP का ultrawide अच्छा सा perform कर लेता है battery ठीक है दोस्तो बहुत जब अच्छा मैं नहीं कहूंगा speakers आपको अच्छे दिखने मिल जाते हैं और especially UI के हम बात कर रहे हैं जो की काफे ज़ज़ा optimize होती है wireless sizing के option बें यहाँ पर दिखने मिल जाता है Samsung के NOX security वाले picture आपको यहाँ पर दिखने मिल जाते हैं जो की experience को थोड़ा सा और बैतर बना देते हैं तो हाँ यह अगर आपको 31,000 पर प्राइज मिलता है तो definitely दोस्तो यह आता है number 1 की version पे लेकिन एक और phone है दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ IQ Neo 7 Pro इसका प्राइजिंग भी करीब 32,000 पर आसपार रहता है लेकिन bank of order लागा के या फिर कोई discount अगर आपको वहाँ पर मिल रहा हो तो यह जनरली 31,000 पर प्राइज मिल जाता है और यह बहुत ही amazing option है दोस्तो क्योंकि यह आता है snapdragon 8 plus Zen 1 chipset के साथ में जो की no doubt एक बहुती powerful chip set है इसके जैसा performance इस price में और कोई phone नहीं देता है साथ दोस्तो यहाँ पर आपको intermittent gaming chip भी दी गई है तो gaming performance और अच्छा हो जाता है इसके लब अगर मैं बात कर रहा हूँ फोन के design की दोस्तो तो यह भी impressive है rear design अब देख सकते हैं leather finish के साथ में हमको देखने हो बलेगा front में दोस्तो एक flat display दिया गया है जो कियाता है super AMOLED पैनल के साथ में 128 का screen refresh rate अब को यहाँ पर देखने को मल जाता है camera में दोस्तो यह phone पीछे नहीं है 50 megapixel का Samsung का sensor यहाँ पर यूज किया गया है काफी अच्छी image को ही capture कर लेता है दोस्तो phone में 5000 mAh का battery दिया गया है 120W के fast charging support के साथ में dual studio speakers आपको यहाँ पर देखने हो बल जाते हैं इस phone को दोस्तो मैंने practical use किया है और यहाँ पर मेरा experience बहुत ही कमाल का था तो इसलिए दोस्तो मैं आपको यह phone रिकमेंड कर सकता हूँ नंबर वान की position बर तो कोल में लागा दोस्तो यह थे top 5 best smartphone जो कि आप खरीच सकते हैं under 30,000 रुकिस की price में मुझे पूरी में दोस्तो यह वीडियो देखकर आब बने एक battery दिजल ले पाएंगे अगर आप चाहते हैं ऐसी और वीडियो देखना चलकर सब्सक्राइब जो कर लिजे हम आपसे मिलते हैं अगला ऐसी किसी वीडियो में तर तक आपके देंशे आप रहें आज कभी देखने के बहुत बहुत दिने बाद